Hello friends, welcome to our YouTube channel teaching exam overload. दोस्तों, आज के सेशन के अंतर्गत आपकी जो CTET July 2024 की क्लासेस लगातार चल रही हैं, बहुत अच्छे ढंग से चल रही हैं, उसमें आज हमारी सीडीपी की नेक्स्ट क्लास है, जिसमें आज हम Bloom's Taxonomy अर्थात ब्लूम के सिद्धांत के बारे में पढ़ेंगे। तो आज का हमारा टॉपिक क्या है? bloom taxonomy या ब्लूम का सिद्धांत। तो चलिए फिर सेशन को शुरू करने से पहले हमारी एक रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए फिर बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। Bloom taxonomy of educational objective इसको कहा जाता है कि जो एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव है उन्होंने बताया था कि कैसे उसको किया जाता है, कैसे उसके शैक्षिक उद्देश्य है, उसका वर्गीकरण इन्होंने बताया था। ये अमेरिका के निवासी थे। पहला पॉइंट क्या है, ये अमेरिका के निवासी थे। इन्होंने बताया कि शैक्षिक उद्देश्यों का वर्गीकरण किया है। इन्होंने शैक्षिक उद्देश्यों का वर्गीकरण किया है। नंबर एक क्या था, तीन भागों में बांटा था, ज्ञानात्मक, भावात्मक और क्रियात्मक। इन्होंने शैक्षिक उद्देश्य मतलब क्या होते हैं, शैक्षिक उद्देश्य किस प्रकार होने चाहिए, उसको तीन भागों में बांटा। पहला था ज्ञानात्मक, जो ज्ञान से संबंधित होता है। दूसरा भावनाओं से संबंधित जो होता है भावनात्मक, और जो क्रियात्मक होता है क्रिया से संबंधित होता है, अर्थात साइकोमोटर डोमेन। आगे देखते हैं, इन्होंने 1956 में प्रकाशित अपनी book taxonomy of educational objective में ये बताया था। ध्यान रखिएगा, इन्होंने अपनी 1956 में जो बुक आई थी टैक्सोनॉमी ऑफ एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स, उसमें ही इन सारी चीज़ों को बताया था। अब ज्ञानात्मक पक्ष अर्थात कॉग्निटिव डोमेन को देख लेते हैं। इसका वर्गीकरण ब्लूम ने 1956 में अपनी बुक में किया था। यह मानसिक क्षमताओं से संबंधित होता है, तो ज्ञानात्मक है मतलब मानसिक क्षमताओं से, मस्तिष्क से ही संबंधित होगा। इसका उद्देश्य सरल से कठिन और की ओर और शिक्षण अधिगम को निम्न स्तर से ऊंचे स्तर तक ले जाने के दृष्टिकोण से छह भागों में बांटा गया है। मतलब इसका उद्देश्य क्या है, ज्ञानात्मक पक्ष का उद्देश्य क्या है कि जो शिक्षा है उसे सरल से कठिन की ओर ले जाया जाए। पहले सरल हो, उसके बाद थोड़ा थोड़ा लेवल को डिफिकल्ट किया जाए, और जो शिक्षण अधिगम हो एकदम निम्न से उच्च स्तर तक कैसे पहुंचाया जाए, उसके लिए ही इसने ज्ञानात्मक पक्ष को ब्लूम ने छह भागों में बांटा है। देखते हैं वे छह भाग कौन से हैं। सबसे पहला है ज्ञान। सबसे पहला क्या है, ज्ञान है। आंकड़े या जानकारी याद करना। सबसे पहले आंकड़े या जानकारी को आप याद करेंगे। उसके बाद समझ बूझ होता है। उसके बाद आप क्या करते हैं, उसकी चीज़ों को समझते हैं, उसका अनुवाद करते हैं, प्रक्षेप और निर्देशों के अर्थ को समझते हैं तथा समस्याओं की व्याख्या भी करते हैं। फिर उसका अनुप्रयोग करते हैं, मतलब किसी परिकल्पना का नई परिस्थिति में उपयोग या एक अमूर्त कल्पना का स्वतः उपयोग। मतलब आप उस जो जो चीज़ आप समझे हैं उसको कहीं जगह किसी जगह प्रयोग कर रहे हैं तो वो अनुप्रयोग हो जाता है। उसके बाद उसका आप विश्लेषण करते हैं। विश्लेषण क्या होता है कि वस्तु या परिकल्पना को विभिन्न भागों में अलग अलग करना, अलग अलग करते हैं तो विश्लेषण करते हैं। उसके बाद क्या करते हैं, आप संश्लेषण कर देते हैं, तो जो विभिन्न भागों को आप बांटे रहते हैं उसको एक कर देते हैं और अंत में मूल्यांकन करते हैं। तो छह भाग क्या हो गए, ज्ञान, समझबूझ, अनुप्रयोग, विश्लेषण, संश्लेषण और मूल्यांकन। ज्ञान क्या होता है, मतलब आंकड़े या जानकारी को सो याद करना। समझबूझ क्या होता है, उसको समझना, उसके अर्थ को समझना, उसके बाद उसका कहीं यूज करेंगे तो अनुप्रयोग हो जाएगा। फिर वो समस्या जो है, वो जो आंकड़े हैं उसको अलग अलग भागों में बांटना ताकि अच्छे ढंग से समझा जा सके। उसके बाद उसको एक कर देते हैं, फिर से हम संश्लेषित कर देते हैं ताकि एक एक के रूप में उसका हम अर्थ निकाल सकें। उसके बाद उसका हम मूल्यांकन करते हैं। तो उसका ही दिया गया नॉलेज होता है, कॉम्प्रहेंशन होता है, फिर एप्लीकेशन होता है, एनालिसिस होता है, सिंथेसिस होता है, इवैल्यूएशन। नॉलेज मतलब ज्ञान, उसके बाद हम क्या करते हैं, कॉम्प्रहेंशन मतलब याद करते हैं, फिर एप्लीकेशन अनुप्रयोग, फिर एनालाइज करते हैं मतलब विश्लेषण करते हैं, फिर सिंथेसिस मतलब संश्लेषण करते हैं, फिर मूल्यांकन करते हैं। लेकिन ये पहले पहले इसको इस, इस तरह बताया गया था, अब इसका बदल गया, अब इसका पिरामिड थोड़ा बदल गया है। अब हम उसको देख लेते हैं, उसको भी हम देखेंगे। फिगर देखिए लगा ये, अब ये फिगर क्या हो गया, ऐसे हो गया है। पहला स्टेप रिमेंबर अब हो गया है, पहला क्या है, याद करना, फिर उसे ही अंडरस्टैंड, दूसरा स्टेप अंडरस्टैंड हो गया है, उस चीज़ों को समझना, फिर उसे अप्लाई करना है तीसरा स्टेप, फिर एनालाइज करना है उसको, फिर इवेल्युएट करना है और क्रिएट करना है। तो चीज़ें देखिए वही हैं, चीज़ें क्या हैं, वही हैं। वहाँ याद करने को यहाँ रिमेंबर कह दिया है, वहाँ क्या कहा गया था आप देख लीजिए, वहाँ क्या कहा गया था, वहाँ नॉलेज कहा गया था, यहाँ रिमेंबर, यहाँ कॉम्प्रहेंशन कहा गया था पुरानी चीज़ों में, यहाँ अंडरस्टैंड कहा गया है, दोनों चीज़ का एक है। अनुप्रयोग का अप्लाई यहाँ लिख दिया गया है, एनालाइज लिख दिया गया है, वहाँ क्या लिखा था, वहाँ लिखा था सिंथेसिस, सॉरी सिंथेसिस नहीं लिखा था, वहाँ लिखा गया था एनालिसिस, यहाँ अप्लाई लिख दिया है। वहाँ सिंथेसिस जो लिखा था वहाँ यहाँ इसको इवेल्युएट कर दिए हैं। यही एक चीज़ अंतर है कि वहाँ वहाँ प्रश्न क्या बनता है कि जो पुराने जो पिरामिड था उसमें फिफ्थ लेवल पे क्या होता था, जो अब नई पिरामिड है उसमें क्या हो रहा है। फिफ्थ लेवल पे पहले क्या होता था, देखिए फिफ्थ लेवल पे पहले क्या होता था, सिंथेसिस होता था, लेकिन अब फिफ्थ लेवल पे क्या हो रहा है, इवेल्युएट हो रहा है। और छठा एक नया लेवल, इसमें अलग चीज़ बता दी गई है, क्रिएट करना, मतलब कुछ नई चीज़ सीखना, मतलब जो पुराना ज्ञान है पुराने ज्ञान से कुछ नया बनाना। ब्लूम की अब नई टेक्सोनॉमी ये बताती है। तो प्रश्न क्या बना था पिछली बार कि जो कि ब्लूम की पुरानी जो टेक्सोनॉमी है उसका जो पिरामिड है उसमें जो इवेल्युएशन है वो किस स्तर पे है, तो वो छठे स्तर पे है, लेकिन सबसे ऊपर है। लेकिन ये जो नई टेक्सोनॉमी है उसमें सबसे ऊपर पिरामिड के क्या है, तो क्रिएट है, उसमें सबसे ऊपर क्या है, क्रिएट है। तो इसको ध्यान रखिएगा, ये क्या है, ये पुरानी टेक्सोनॉमी है जिसमें नॉलेज है, कॉम्प्रहेंशन है, एप्लीकेशन, एनालिसिस, सिंथेसिस और इवैल्यूएशन सबसे लास्ट में है। लेकिन इसमें क्या है, इवैल्यूएशन नई वाली जो पिरामिड है भी आप देखें हैं उसमें क्या है, सबसे इवैल्यूएशन फिफ्थ लेवल पे है और सबसे ऊपर क्या है, क्रिएट हो जाता है, पिरामिड के सबसे ऊपर क्रिएट हो जाता है। ज्ञान क्या होता है, इसमें बच्चों का आंकड़े, जानकारी को याद कराना, प्रत्यास्मरण कराना आदि कराने का प्रयास किया जाता है। तो ये पहला लेवल ज्ञान इसमें बताया गया है। उसके बाद देखते हैं बोध क्या होता है, जो कॉम्प्रहेंशन दिया गया है। इसमें बच्चों को जो ज्ञान कराया जाता है उसकी समझ विकसित की जाती है, जैसे कि उसका अर्थ समझिए और समस्याओं की व्याख्या करिए। उसके बाद क्या आता है, फिर अनुप्रयोग होता है, मतलब कि आत्मसात जो आप जो आपने ज्ञान एकदम अच्छे से समझ लिया है उसको विभिन्न परिस्थिति में आप उसका प्रयोग करिए, जैसे कि जांच करना, प्रदर्शित करना, गणना करना आदि, वो अनुप्रयोग हो जाता है।
उसके बाद क्या है, फोर्थ लेवल है विश्लेषण करना। फोर्थ लेवल क्या है, विश्लेषण करना। इसमें आत्मसात किए गए ज्ञान को भिन्न भिन्न भागों में अलग अलग करने की क्षमता होती है ताकि उसके तथ्यों और निष्कर्षों को समझा जा सके। इसमें क्या होता है, ये आत्मसात किए गए ज्ञान को भिन्न भिन्न भागों में अलग करने की क्षमता होती है ताकि उसके तथ्यों और निष्कर्षों को समझा जा सके। मतलब विश्लेषण में क्या होता है कि जो भी समस्या होती है, ज्ञान होता है, उसको हम कई भागों में बांटते हैं ताकि उसे अच्छे ढंग से हम समझ सकें। उसके बाद फिफ्थ लेवल में हम फिर से क्या कर देते हैं, उसको संश्लेषित कर देते हैं, अर्थात उसको एक के रूप में, उसको हम कंप्लीट के रूप में एक नया अर्थ निकालने की कोशिश करते हैं, पूरे के रूप में एक उसका हम उप-, उपसंहार टाइप का अर्थ निकालने की कोशिश करते हैं। आगे देखते हैं, लास्ट होता है हमारा मूल्यांकन करना। इसमें सीखे गए ज्ञान को मूल्यांकन किया जाता है कि कितना सीखें। अब ज्ञानात्मक पक्ष में ये, ये जो टैक्सोनॉमी में जो ज्ञानात्मक पक्ष में पिरामिड था, ये पुराना वाला बताया गया है। पुराना वाला में जो हमने समझा है knowledge, comprehension, application, analysis, synthesis और रिवैल्यूएशन। लेकिन नई पिरामिड में क्या है, सबसे नीचे है रिमेंबर, उसके बाद अंडरस्टैंड है, उसके बाद अप्लाई, एनालाइज, इवेल्युएट पांचवें में है, और सबसे ऊपर क्या है, क्रिएट। इसमें क्या है, क्रिएट का अर्थ क्या होता है कि जो पूर्व ज्ञान है उससे कुछ नई चीज़ें सीखना ही इवेल्युएट है। मतलब पुराने ज्ञान से कुछ नया अपने आप कुछ कॉन्स्ट्रक्ट कर देना, कुछ इन्वेंट कर देना ही क्रिएट है। और नई टैक्सोनॉमी में सबसे ऊपर पिरामिड की क्रिएट है और इवेल्युएट पांचवें नंबर पे है। बाकी सारी चीज़ें लगभग उतने ही उसी तरीके से हैं, जैसे कि, जैसे कि रिमेंबर यहाँ पे है, वहाँ क्या था, नॉलेज था। यहाँ बोथ को कॉम्प्रहेंशन कहा गया है पुराने वाले में, नए वाले में अंडरस्टैंड कहा दिया है। और थर्ड लेवल को अप्लाई वहाँ का, यहाँ अप्लाई कहा गया है और पुराने वाले में अप्लीकेशन कहा था। और फोर्थ लेवल को एनालिसिस कहा गया है, यहाँ एनालाइज कहा दिया गया है। उसके बाद इवेल्युएट पांचवा है, बाकी सिंथेसिस उसमें नहीं दिया गया है इस नई वाली में। आगे देखते हैं, आगे भावात्मक पक्ष देख लेते हैं। इसमें वे तरीके शामिल हैं जिनसे हम भावात्मक रूप से सामना करते हैं, जैसे कि तारीफ, उत्साह, प्रेरणा आदि। तो इसमें भी पांच भागों में इसको भी बांटा गया है, मतलब ध्यान देना, अटेंड, अटेंडिंग या रिसीविंग, फिर अनुक्रिया हम देंगे, अनुक्रिया हो जाएगा सेकंड। बाकी इसमें कोई उतना इंपॉर्टेंट नहीं था, यही फर्स्ट और दो पार्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे कि अनुग्रहण करना, आग्रहण करना या ध्यान देना फर्स्ट हो गया, दूसरा हो जाता है अनुक्रिया। आगे देखते हैं, लास्ट है क्रियात्मक पक्ष क्या होता है। तो क्रियात्मक पक्ष क्या होता है, इसमें शारीरिक हलचल, मोटर स्किल्स के क्षेत्र आदि शामिल होते हैं। मतलब क्रिया से संबंधित जो भी क्रियाएं होती हैं वो क्रियात्मक पक्ष में होता है। तो शुरू से एक बार रिवाइज कर लेते हैं, ब्लूम टैक्सोनॉमी है क्या। तो जो शैक्षिक उद्देश्य है, मतलब शिक्षा अगर आप प्राप्त करने जा रहे हैं तो उसके उद्देश्य क्या होने चाहिए, उसी के बारे में ब्लूम ने बताया था कि शिक्षा के उद्देश्य को हम तीन भागों में वर्गीकृत करते हैं। पहला है ज्ञानात्मक, जिसे पांच भागों में बांटा गया, सॉरी छः भागों में। दूसरा है भावनात्मक, जिसे पांच भागों में बांटा गया है। उसके बाद क्रियात्मक होता है। ज्ञानात्मक ज्ञान से संबंधित होता है, भावनात्मक भावनाओं से संबंधित जो क्रियाएं होती हैं जैसे कि उत्साहित करना, तारीफ करना, और क्रियात्मक जो शारीरिक क्रियाएं होती हैं वो क्रियात्मक पक्ष में होती हैं। तो ज्ञानात्मक में, और ये 1956 की बुक्स जो आई थी टैक्सोनॉमी ऑफ एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव, उसमें बताया गया था। ज्ञानात्मक पक्ष पांच भागों, छः भागों में बांटा गया है। पुराने वाले में क्या था, ज्ञान, समझबूझ, अनुप्रयोग, विश्लेषण, संश्लेषण और मूल्यांकन था। नए वाले में सबसे ऊपर क्या है, नए वाले में नए वाले में सबसे ऊपर क्रिएट है, देख लीजिए, रिमेंबर सबसे नीचे है, फिर अंडरस्टैंड, अप्लाई, एनालाइज, इवेल्युएट और क्रिएट है, देख लीजिए। इसको एक पिरामिड के रूप में कर सकते हैं, ऐसे ऐसे पिरामिड ये जान लीजिए। तो क्रिएट सबसे ऊपर है, उसके बाद भावनात्मक पक्ष हमारा आया था और उसके बाद हमारा क्रियात्मक पक्ष आया था। चलिए फिर इसी के साथ आज के सेशन को हम समाप्त करते हैं। आशा करता हूँ कि आपको यह सेशन पसंद आया होगा। अगर आप इसी तरह के अन्य सेशन भी देखना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही अगर आप इसकी पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप जल्दी ज्वाइन कर लीजिए उसको, सारी पीडीएफ आपको वहीं मिलेंगी। चलिए फिर धन्यवाद।